देश में तेजी से बढ़ रही कोरोना संक्रमन की मामलों की बीच एक और बुरी खबर आई है दिले आम्स के डारेक्टर डॉक्टर रंदीब गुलेरिया के मताबेक देश के कही इलाकों में कोरोना वाइरस तीसरे स्टेज पर पहुच गया है डॉक्टर का कहना है कि कही इलाकों में कोरोना का कम्यूनिटी प्रसार हुआ है डॉक्टर रंदीब गुलेरिया का कहना है कि कोरोना वाइरस की स्टेज 3 में जाना चिंता का विशे है कहीं कहीं पर केस एकदम बढ़ गए हैं और कुछ इलाकों में लोकलाइज कम्यूनिटी स्प्रेड हो रहा है जैसे मुंबई में देश इस समय दूसरी और तीसरी स्टेज के बीच में हैं हलाकि देश के अधिकतर हिस्से अभी भी कोरुना की स्टेज टू पर ही है डॉक्टर गुलेरिया के मताबिक जिन जिन शेत्रों में कोरुना कम्यूनिटी स्प्रेड में पहुच गया है वहाँ यदि अभी भी सकती नहीं बढ़ती गई तो चिंता की बात हो सकती है हलाकि अभी भी इसे रोक लें तो कोई चिंता की बात नहीं है शुरुआती कम्यूनिटी स्प्रेड कुछ पॉकिट्स में शुरू हो रहा है इसलिए अब हमारा जादा सतर्क होना जरूरी हो गया है मरकजमाच से पहले कोरोना वारस को देखते हुए डॉक्टर गुलेरिया का कहना है कि इन लोगों को सतर्क करना बहुत जरूरी है जहां जहां ये लोग गये हैं वहां इनके संपर्क में आए लोगों को क्वारिंटाइं किया जाए अगर आपको थोड़े भी सिम्टम्स हैं तो जरूरत है कि आप घर पर ही रहें बाहर ना निकले लोगडाउन की सवाल पर डॉक्टर अंडीब गुलेरिया ने कहा कि दस्तारिक के बाद जब और डेटा आ जाएगा तभी कहपाना सही होगा कि लोगडाउन बढ़ना चाहिए या नहीं इस्थिती सामानी होने में समय लगेगा क्योंकि यह वाइरस जानी वाला नहीं है